नमस्काल friends मेरे चैनल ग्यान प्रकास में आपका स्वागत है दोस्तों आज मैं stack programming using array इनसी में stack के complete operations को, push and pop के complete operations को हम आज इस वीडियो में समझेंगे friends आए friends हम देखते है what are the basic stack operations friends बैसीकली इस से पहले मैं आपको बतादू फ्रेंड्स जो stack होता है हमारा वो लीफो concept करें काम करता है यानि last in first out यानि जो element जो item सबसे last में insert होगा stack वही item सबसे पहले stack से रिन्मूम होगा y या delete होगा friends आपको friends बतादू basic stack के जो operations होते हैं दो operation एक push operation होता है friends और एक आपका friends pop operation होता है push operation friends insertion of element into stack यानि push operation हम क्या करते हैं जो हम stack में insert operation perform करते हैं यानि push operation में हम element को insert करते हैं stack में और friends pop operation हम क्या करते हैं elements को remove करते हैं stack से यानि stack के top से टॉपव से हुए स्टेग में विमेंन इंशर्ट बहा फ्रेंट्स उर टॉप से ही स्टेग में ध्याले मिलिंच वहके ब्लबू फ्रेंट्स ऑइन सबस्ते में पुश्षिप्राइशन है क्या लिखिवा अ जो हमारा array हमने define किया हुआ है ये एक array stack को represent कर रहा है ये array हमारा जिसकी maximum size 5 है एक, दो, तीन, चार, पाँच है यानि maximum size 5 यानि maximum 5 elements हम लोग इस array stack में हम लोग insert कर सकते हैं इस array का नाम हमने stk दिया हुआ friends ठीक है देखे friends ये stack अगर full होगा यानि 15, 20, 30, 40, 50 अगर ऐसी conditions है या stack हमारा full है यानि stack की जितनी भी positions है हुआ सभी positions पर अगर element है इसका मतलब हमारा stack maximum size पर यानि जो भी maximum size है, maximum size तक elements है suppose इससे आपको ये top of stack है इस तरह में top of stack की value 5 है यानि element 15 ये हमारा insert हुगा तो top की value 5 यानि अब इसके बाद हम कोई भी element insert नहीं कर सकते हैं यानि अगर हम इसके बाद element insert करेंगे तो what's mean that कि हमारा stack overflow full हो जागा यानि हम कोई नया element नया data हम stack में insert नहीं कर सकते difference अब फ्रेंट दूसरा example consider करते हैं यह देखिए यह सेम है यहां पर देखिए आप थर्टी फोर्टी फिफ्टी एलिमेंट्स है तो टॉप की value इससे हमारी 3 इंफ्रेंट्स और हमारे पास अभी दो पोजिशन आपकी खाली है फ्रेंट्स यानि इन पोजिशन पर अगर ऐस यह सिचुएशन है हम तब ही हम स्टैक में एलिमेंट उस कर पाएंगे या स्टैक में इलिमेंट इंसर्ट कर पाएंगे फ्रेंट्स यानि अगर स्टैक हमारा फूल होगा हम कोई भी इलिमेंट इंसर्ट नहीं कर पाएंगे यानि फुल यानि एलिमेंट इंसर्ट करने स्प जो भी area की size है वही इसकी maximum size होगी ओके friends यहाँ पर हम दो element अभी stack में और insert कर सकते हैं ओके friends आई हम समझते हैं code for push operations friends अगर हमको coding करनी है push operations के लिए था हमको एक function बनाना पड़ेगा आपको c में white push, white push का मतलब अगर आपने किसी functions value value use किया हुआ friends तो obviously यह function कोई value return नहीं करेगा ओके friends let's see friends देखते हम देखिए अब हमनी हाप wait if top equal to max size यानी max size वहला जो भी हमारे area की size होगी उस size के equal अगर हमारे top की value देखिए friends तो हमारे top की value यह हो टॉप यह है अगर top की value हमारे 5 हो चोगे यानी element insert हो चुके है it means that what friends हमारा जो stack है stack is overflow मारे stack full हो चुका है अगर friends stack full नहीं है second situation जो दूसरी condition है यह वाली condition friends अगर यह वाली condition यह वाली situation है it means that हम लोग stack में element insert कर सकते हैं यानी friends else हम क्या करेंगे user से element insert करवाएंगे okay friends और top की value के एक increment करेंगे friends top की value के एक increment करने का मतल है friends यह जो top है अगर यहां पर हम top की value के increment करेंगे तो यह top यहां 4 हो जाएगा जो next element होगा हमारा friends इस particular place पे insert हो जाएगा okay friends तो top हमारा top को plus plus किया और stack के top में यानी जो हमारा एदे stack है उसके top में हमने क्या किया item जो हमने user's insert करवाए था उसको insert कर दिया यानी stack के top में वो value हमने insert कर दिया उस कर दिया okay friends let's understand the pop operation pop operation simple see friends है कि हमको element remove करना stack के top से अब friends यह देख रहे हैं यह हमारा stack empty है यानी जब stack हमारा empty होगा top की value क्या होगा initially 0 होगी friends अगर stack हमारा empty है top की value क्या है 0 होगी यानी जब top की value 0 होगा stack में कोई element नहीं होगा जब stack में कोई element नहीं होगा friends तो आपके पास delete करने के लिए भी कुछ नहीं है जब भी आप delete operation perform करेंगा तो बताएगा आपको program में आपका message देगा कि जो stack है वो overflow है यानी sorry stack आपका underflow है अंडर फुलो है यह और फुलो है यहां फ्रेंट्स सब्सक्राइख है इस अंडर फुलो या आपका stack जो है empty friends ओके अगर friends stack में elements 30 40 50 तरह के तब आप इनको top से stack की delete कर सकते हैं अगर आप 30 डिलीट करोगे top की value एक minus हो जाएगे तब top 2 को point करेगा जब आप 40 को delete करोगे friends top की value फिर एक minus होगे तो टॉप 1 को point करेगा अगर आप 50 डिलीट कर दोगे इसका मदल्दा friends का है कि top में से value कतम हो जाएगी और यह top की value का जीरो set कर दो जब आपकी value 0 हो जाएगे this means that what the stack is empty stack is underflow यानि stack को element नहीं है यानि अगर stack को element नहीं है तो हम stack से element pop भी नहीं कर सकते delete भी नहीं कर सकते friends okay white pop हम कोड़ देखके friends pop के लिए if top equal to 0 हो अगर हमारा top 0 हो friends सम्सिंदिस बात है हमारा stack क्या है underflow हो है या empty है friends stack is underflow और empty friends okay next friends अगर top 0 नहीं है top में कुछ elements है हमारे stack में कुछ elements है यानि top की value 0 नहीं है इसके मालब stack हमारे elements है तो friends क्या करेंगे हम जो top की value होगी यसे friends ही हम आ लिजिये ये top की value है इसको print करवा लेंगे और top की value को minus करवा देंगे same friends वही code में हम कर रही है देखिए हमने क्या किया top की value को friends यहां देखिए print करवा लिया जो भी stack के top की value थी और top को minus कर दिया friends इस ते से क्या हुआ हमारा stack में से एक element remove हो गया pop up हो गया element pop हो गया friends ओके friends अब हम friends जो third coding है हमारा जो third function है डिस्प्ली फंक्शन कोई ऐसे करें अपने ब्रिलु से करें अपने रिफरेंट कोई में नहीं होगी तो stats से कुई भी element प्रिंट नहीं प्रूप मेंने से कोई भी element प्रिंट नहीं अगरा हैम वी अमठी म हम्हारा स्थाप में कैने सिर्फ में और टौप से वाली हम अपलए काई i i equal to top यानि top से हम चलाएंगे top की जो भी value होगी friends वो i को assign हो जाएगी और कब तक चलेगी जब तक वो i की value greater than 0 रहेगी और उसके बार i की value होती रहेगी for loop में friends और हम क्या करें stack की top वी value को print करवाते रहेंगे top से जो भी value रहेगी एक एक करके decrement होते हुए हम top 1 तक की value को print करवा लेंगे और जैसे ही top 0 हो जागत हम loop से बाहर आजाएंगे friends यानि हमाया जितने भी stack की elements होंगे वो सारे elements friends print हो चुके होंगे friends आयो friends अब हम complete stack program को देखते हैं प्रेंगे friends पूर अप्लीट इस्टेक प्रांगा friends इस्टेमिनिट friends ये लोड हो रहा प्रोगाम ये friends अहां ये friends देखिया ये हमने complete stack implementation using areas trends include studio.age include corneo.age has defined max ये आपको बता ये header files है studio standard input output and console input output header files है.has defined एक macro है friends इसी max की value हमने 5 को करेंगे max की value हमने 5 define की हुए.stk this is an array friends this is an array ये stk के नाम के हमने एक array create किया है इसकी maximum size हमने 5 रखेंगे friends integer top initially top की value 0 यानि हम मान के लाह मारा सुरू में stack empty है item एक variable ले लिया है i एक variable white push ये आपका function declaration है और ये function और variables का ये global declaration है क्योंकि हम main से पहले करें friends ये functions का और functions का variable का global declaration है friends आई ये friends अब main function में देखते हैं main function में simple friends integer दो टाइप integer टाइप दो variable से एक i है एक choice है ये clear screen के बारे में आपको पता है कि screen के जो भी previous output होता वो clear कर देता है while one while one means friends जब तक हमारी condition true रहेगी तक ये while loop हमारा continuous mode में चलता रहेगा ये जब तक true रहेगी तो उसके अंदर हमने options दिये हुए push operation, pop operation, display और edit ओके friends और यहां पर हमने user से enter twice करवाई है one two three जिस्त रहेगे तो जो भी user enter करेगा one करेगा तो push operation होगा two enter करेगा तो friends pop operation होगा और three enter करेगा तो stack kaly में इसको display होगे अगर four करेगा तो वो program से बाहर आ जाएगा आये friends हम दो switch case में देखते है according to choice of user switch case में आये case one में push operation perform होगा case two में pop operation perform होगा case three में display operation perform होगा okay so many friends exit exit यह आपका library function से friends हमने इसको लाइवे से यूज किया पर्दा मैंने प्रोग्राम से बाहर आने के लिए यूज होता है आपका okay friends बाकि आपको default operation अगर आपने कोई यह options नहीं दिया तो अपने आपको आपको बताएगा you selected the wrong choice okay friends next mode 2 push operation friends यह देख्या friends push operation जो आपको मैंने इससे पहले coding दिखाई थी push function आपको है यह push konrion की definition दिये friends यह हमने देख्या आउटसाइड deux一樣 हमारा यहासरा यहापर switch case बंद सुबंद हो गया friends switch बंद हो गया हमने जो function की definitions दियेँ इस आल और दा function definitions यह function definition है यह हमारा जो push function वो काम कैसे करेगा उसकी definition क्या है उसको friends हमने यहां पर देखें completely दिया हुआ है next friends हमारा pop function है pop function की definitions है और उसकी बाद friends हमारी display function है display function की complete definition है friends ठीक है friends okay आये friends हमें stack complete program को रण करके देखते हैं देखिए friends यह जो has include studio.net has include conno.net has defined max 5 integer stack same program friends मैंने open किया हुआ आपका तर्बोशी प्लस प्लस में friends okay friends यह सेम program है friends यह देखिए हमने integer stack top equal to 0 item i white push white pop white display main function integer i twice clear screen while one printer operations available operations push pop display exit enter your choice scan हमें हमने choice लेलिया friends case है okay यह सारा complete program है friends हमने इसी देखिए फ्रेंट्स यह देखिए फिर यहां पर main के बाहर push operation को define किया हुआ friends main के बाहर आपको friends pop operation को हमने यह देखिए define किया हुआ है और यह friends हमारा display operation है यह display operation है friends यह display operation को भी हमने main के बाहर differently किया है आईए friends हम इस program को run करके देखिए friends simply यह friends हमारा program run हो रहा है अब हम friends जो options जेते one enter करते हैं enter the element to insert यानि stack में insert करने के लिए हम element देते हैं 56 okay friends हमने आपको पताया था जो हमारे stack की size है वो maximum five friends हम maximum five elements insert करेंगे ताकि हम overflow की condition को भी check कर सकें कि हमारा stack full हो रहा है कि नहीं हो रहा है condition represent हो रही है कि नहीं हो रही है okay friends अब हम इसके बाद फिर one करते हैं हम second element insert कर रहा है 89 friends next friends है हमारे पास फिर हम one options select कर रहा है element insert करने के लिए अब 90 हमने friends तीन element insert कर दिया है 56, 89, 90 यानि friends 56 सबसे पर insert किया तो यह सबसे नीचे होगा stack में फिर उसके बार 89 और सबसे टाप पर कॉल से element होगा फ्रेंट 90 होगा इसको देखते है कि क्या हो आपके 90 ऊपर है friends हमने देखे display किया है थिरी option select करके देखिए आपके element friends 90, 89 and 56 okay friends let's check the overflow condition फिर हम मारे पास stack में तीन element है friends हम फिर stack में करते है friends इस बार हम आपका 40 इंसर्ट कर रहा है stack में okay friends वन मोर item I am going to insert friends on last 67 70 इंसर्ट करने friends okay यह friends हम इंसर्ट कर दिया फिर में अब हम क्या करते है एक बार फित चर्क लिदा माई stack के लिए में देखिए फ्रेंट्स फाइब यानि 70 हमने सबसे लास्ट में इसर्ट किया तो सबसे टॉप वैल्यू 70 है उसके बाद 40 इंसर्ट का जो concept है जो रूल से फॉल हो रहा है अब friends overflow के लिए एक बार हम एक element और इंसर्ट करेंगे यह देखिए वन इंसर्ट किया हमने जैसे ही च्वाइस वन सेलेक्ट किया यानि हमारा इस्टैक किया है वह ओर फॉलो हो चुका है यानि अब हो मुझे में element इंसर्ट नहीं कर सकते हैं ओके फ्रेंट्स नेक्स अब बात करते हैं पॉप आप ऑसे यानि इस टाक के टॉप सेली में को डिलेट करना है हमारे इस्टैक में टॉप सेवंटी अलिमेंट कर रहे हैं रहे हम इसके एक पोजीशन राइट नो क्या है फ्रेंट्स सेलीट हो चुका है नेक्स एटिलेट करते हैं तू से अब क्सार्ट में इसको आप में हो होगा फिर हम तू से डिलीट करते हैं तुस तॉप में कौन से एलिमंट होगा इसके बाद फ्रेंट्स नाइनटीध है निरीट होने चाहिए यस अब अब राइस ट्रफिर जूट है अब आय स्ट्फिर फिर ती खुल प्रेंट्स जेले हैं निरुट्स नेग्सट अब हम फिर अगर हमारे पास कोई बी वीड नहीं अगर अब हम पॉप आपर जाय करके तीसा पसे देखे दभी होई मैसर आगा तक अखाए क्योंकि जब एली मेंटी निए इस डिस्पली क्या होगा और फ्रेंट्स फ्रेंट्स लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल और हाँ फ्रेंट्स अगर आपको कुछ भी दिख्कत वो इस ट्रैक से कि किसी भी कॉंसेप्ट में आप मेरे को कमेंट सेक्शन नहीं पूछ सकते मैं आपको उसका रेप्लाइज जरूर करूँगो फ्रेंट्स और हाँ फ्रेंट्स बेल आइकन जरूर दबाईएगा ताकि जब भी मैं नहीं वीडियो अप्रोड करूँ तो आपको उसका नॉट्रिफेकेशन मिल जा उसकी साथ नमस्कार धन्यवाद